हेलो बच्चा लोग, कैसे हो आप सब? एकदम शानदार, जबरदस्त, जिंदाबाद। पढ़ाई कैसी चल रही है neet की? एकदम झक्कास, फुल टू वाली, ठीक है। और झक्कास बना देते हैं उसे बायो पढ़ा के, है ना। क्या पढ़ेंगे आज हम लोग? आज हम लोग पढ़ेंगे, आज हम लोग पढ़ेंगे typesoffruits, ठीक है। आज हम पढ़ने वाले हैं typesoffruits, कैसे fruits क्लासिफाई किए जाते हैं, ठीक है। कब कब अ, अनार कैसा फ्रूट है, तो संतरा कैसा फ्रूट है, नारियल कैसा फ्रूट है और आम कैसा फ्रूट है, और भी बहुत सारे गेहूं वेहूं सब फ्रूट हैं। कैसे, क्यों, सब पढ़ना है अभी। चलो आगे बढ़ते हैं, लेकिन आगे बढ़ने के पहले मोटो भी तो याद रखना है ना अपना। क्या है अपना मोटो बच्चा लोग? We aim, we work hard and we conquer. हम सपने देखते हैं, ठीक है, और हम कड़ी मेहनत करते हैं और हम जीत जाते हैं। चले जीतने की ओर। देखो यहाँ क्या क्या दिख रहा है बच्चा, ये गेहूं कहाँ से आ गया? ये ये तो अनाज है, हमें तो अनाज पता है बच्चा। ये भी फ्रूट होता है, ठीक है, बॉटनी में ये भी फ्रूट है। और ये, ये कहाँ से आ गए भाई साहब? टमाटर, ये भी फ्रूट होता है बॉटनी में, ठीक है। और ये नॉर्मल वाले फ्रूट जो हम खाते हैं वो भी फ्रूट है। तो बॉटनी में फ्रूट कौन है? दाल, चावल, हाँ, यानी कि सारे अनाज, सारी दालें, सब्जियां, सब फ्रूट है। जो ओवरी से बना है बच्चा वो फ्रूट है, ठीक है। तो अभी देखते हैं कि कौन, कितने सारी, सारे फ्रूट हैं। कैसे बोलेंगे कि ये इस प्रकार का फ्रूट है, ये उस टाइप का फ्रूट है, ये उस टाइप का फ्रूट है। कुछ बेसिस होना चाहिए ना। पहला बेसिस क्या है कि वो कितने फूल से मिलके बना है, एक फल कितने फूलों से बना है। ऐसे बोलते हैं ना, फूल फल बनाता है, तो कितने फूलों ने एक फल को बनाया? एक ही फूल ने एक फल को बनाया, या फिर पूरा एक फूल का जो गुच्छा रहता है बच्चा, उसको इन्फ्लोरेसेंस बोलते हैं, उसने बना दिया फ्रूट को। यानी कि one or more flower take part in formation of fruit. एक दूसरी चीज क्या होगी, क्या देखेंगे? मान लो एक ही फ्लावर था, ठीक है, मान लो एक ही फूल था जिससे फल बना। उस फूल के अंदर कार्पेल कितने थे। कार्पेल बच्चा फीमेल पार्ट होता है फूल का, है ना। अब वो कार्पेल मान लो एक ही था, एक कार्पल एक फ्रूट, सिंपल सी बात है। लेकिन अगर कार्पेल बहुत सारे हैं, जैसे मान लो एक घर में बहुत सारी औरतें रहती हैं, अगर सारी औरतें आपस में चिपका दो सबको और सबका ओवरी एक बना दो, ठीक है, इस फूल की बात हो रही है, फूल एक घर है और उसमें बहुत सारे कार्पेल यानी बहुत सारी महिलाएं हैं, सब चिपक गई, सबका ओवरी एक हो गया, उससे भी बच्चा सिंपल सा फ्रूट बनेगा क्योंकि ओवरी जो है वो एक हो गई है, यानी एक ओवरी अगर है तो बच्चा सिंपल फ्रूट बनेगा। मान लो एक घर में बहुत सी महिलाएं रहती हैं और सब अपना अलग अलग आजाद हैं, तो क्या होगा बच्चा, हर अ, महिला आजाद है तो सबकी ओवरी भी आजाद, ठीक है, तो सबसे अलग अलग फ्रूट बनेंगे, ठीक है, उसको बोलेंगे बच्चा एग्रीगेट फ्रूट, यानी कि ग्रुप है पूरा छोटे छोटे फ्रूटलेट्स का, ठीक है। तो यहाँ क्या लिखा है, carpels present in gynoecium are whether free और इन फ्यूज्ड स्टेट, ठीक है, कार्पेल फ्री है या फ्यूज्ड है, यानी अगर बहुत सारे कार्पेल हैं तो फ्री होंगे तो क्या बनेगा, एग्रीगेट फ्रूट, और फ्यूज्ड होंगे तो ओवरी एक हो गई, है ना, तो सिंपल सा फ्रूट बनेगा। वो ही यहाँ बोला है, देखो कितने तरीके के फ्रूट हो गए, एक हो गया सिंपल, दूसरा एग्रीगेट, तीसरा कंपोजिट। अब ये बच्चा सिंपल वाला क्या है, ये सिंपल ये है कि ये बहुत सिंपल है। <laughs> सिंपल क्या है, वो एक, एक ओवरी से बना, ठीक है, चाहे वो ओवरी किसी एक कार्पेल की रही हो या फिर बहुत सारे कार्पेल लोग चिपक गए और एक ओवरी बन गई, ठीक है, तो वो भी सिंपल हो गया। ओवरी एक होनी चाहिए, चाहे वो एक कार्पेल की हो चाहे वो बहुत सारे कार्पेल फ्यूज होके बनाए हो। एग्रीगेट क्या है, एक घर यानी एक फूल, बहुत सारी कार्पल्स अलग अलग ओवरी वाले, तो सबके सबने मिलके अलग अलग अपना एक छोटा छोटा फ्रूट का पार्ट अलग अलग रहता है ना बच्चा, फ्रूटलेट बोल देते हैं कि बहुत सारे छोटे छोटे फ्रूटलेट ने मिलके एक फ्रूट बना दिया, उसको बोलेंगे बेटा एग्रीगेट या इटेरियो, ठीक है। और कंपोजिट क्या हुआ बेटा, बहुत सारे फूलों ने मिलके इसको बनाया है, ठीक है, पूरा फूल का गुच्छा, पूरा इन्फ्लोरेसेंस बनाता है बेटा इसको, इसलिए बोलते हैं कंपोजिट या मल्टीपल fruits, क्योंकि बहुत सारे मल्टीपल फूल थे ना, और कंपोजिट हो गया, सब मिलके चिपक गए फूल में, ठीक है, सारे फूल मिलके चिपक जाएंगे, हाँ ठीक है। तो देखो बच्चा, ये तीनों हो गया। आगे बढ़ते हैं, एक बार डेफिनेशन देख लेते हैं। Simple develop from single ovary, ठीक है। एग्रीगेट डेवलप फ्रॉम बेटा, एग्रीगेट में या तो सेवरल फ्री कार्पेल्स है ना ऑफ एपोकार्पस ओवरी। एपोकार्पस बेटा क्या होता है? फ्लावर, ऐसा फूल जिसमें कार्पल लोग फ्री हों। एपो मतलब फ्री और कार्पस मतलब कार्पल, ये फ्री और कार्पल्स तो फ्री कार्पल, ठीक है। और कंपोजिट क्या होगा? कंपोजिट मतलब पूरा का पूरा इन्फ्लोरेसेंस बना रहा है। हो गया डेफिनेशन। आगे बढ़ते हैं। देखो बच्चा, हमने तीन तरीके के फ्रूट पढ़े, सिंपल, एग्रीगेट, मल्टीपल। आज हमको पढ़ना है सिंपल फ्रूट, ठीक है। अब ये सिंपल फ्रूट क्या है? ये डेवलप होगा एक कार्पेल से, ठीक है, या एक कार्पेल की एक ओवरी, है ना, या फिर बच्चा ये किससे डेवलप हो रहा है? बहुत सारे कार्पेल वाली फ्यूज्ड ओवरी। सिन, सिन पाप वाला सिन नहीं है बेटा, ये सिन मतलब फ्यूज है। फ्यूज्ड क्या है बच्चा? कार्पस। सारे कार्पल फ्यूज हो गए हैं एक फूल के और उन्होंने एक ही ओवरी बना दी, ठीक है, मल्टी कार्पेलरी सिंकार्पस ओवरी। तो फिर फाइनली क्या बना? एक ही फ्रूट बना, क्योंकि एक ओवरी से एक फ्रूट बन गया, है ना। Is formed by the gynoecium. अब डेफिनेशन भी देख ली हम लोगों ने। अब हम आगे बढ़े बेटा, बढ़ना ही पड़ेगा ना, कैसे बिना बढ़े काम चलेगा, है ना। हम्म, अब देखो बेटा, ये सिंपल फ्रूट जो होते हैं, ये सिंपल वाले, ये भी दो तरीके के होते हैं। पहला तो हो गया फ्लैशी या सक्यूलेंट, यानी गूदे वाला बच्चा, पल्पी वाला, जिसे हम लोग आम खाते हैं ना, टेस्टी वाला आम, आम तो टेस्टी लगता है ना, पता नहीं किसी किसी को अच्छा भी ना लगता हो, है ना, हमें तो अच्छा लगता है। तो आम जो होता है बच्चा, वो एकदम जूस वाला, पल्पी पल्पी होता है। तो ऐसे फ्रूट जिनमें कुछ भी पार्ट जो है वो जूस वाला हो बच्चा, ठीक है, उसको बोलते हैं, जूस मीन्स एकदम पल्पी वाला है ना, फ्लैशी, उसको बोलेंगे बेटा फ्लैशी और सक्यूलेंट फ्रूट। और दूसरा होता है सूखा सूखा, है ना, जैसे मूंगफली हो गई, वो हो गए ड्राई फ्रूट्स, ठीक है। अभी देखते हैं कैसे, कौन ड्राई कौन है कौन फ्लैशी। simplefleshyfruits में क्या होगा बेटा? फ्रूट वॉल इज, ये देखो क्या लिखा है, ये ऐसे कठिन सा लिखा है ना, कुछ बहुत कठिन लग रहा है क्या? Fruit wall is differentiated into epicarp, mesocarp, endocarp. क्या है ये एक्चुअली बेटा?
जो फ्रूट होता है उसमें एक बीज खाते हैं हम लोग, है ना, गुठली खाते हैं? नहीं खाते, नहीं खाते। आम की गुठली किसी किसी fruits में सीड को खाते हैं, लेकिन हम आम में नहीं खाते। तो हम आम का एग्जाम्पल बताते हैं आपको। आम में गुठली है, ठीक है, और उसके बाहर वो जो गूदा है ना वो होगी दीवार, ठीक है। उसमें आम में बाहर छिलका होता है ना, या छिलका, वो क्या होता है बच्चा? वो होता है एपिकार्प। और वो जो येलो वाला पल्प खाते हैं ना हम लोग, वो होता है मीजोकार्प। और जो गुठली होती है ना बेटा, वो एंडोकार्प होती है, उसके अंदर में बीज छुपा होता है। आम की बात अगर करें तो, है ना, ये एक एग्जाम्पल दिया हमने आम का। तो बेटा फ्रूट की जो वॉल होती है उसको क्या बोलते हैं पता है? पेरिकार्प। और उसमें तीन लेयर होती है बेटा। बाहर जाओगे सबसे बाहर एपिकार्प, फिर उससे अंदर मीजोकार्प, फिर अंदर एंडोकार्प। और हम simplefleshyfruits पढ़ रहे हैं, इनमें क्या होता है एकदम अलग अलग पता चलता है बढ़िया से। Fruit wall is differentiated into epi, meso and endocarp. ये फल जो होते हैं इनडेहिसेंट होते हैं, यानी कि फटते नहीं है बड़े होके। कभी तुमने देखा है कि आम जो है वो फट गया है? नहीं फटता है ना, उसको तो हम छीलते हैं, खाते हैं, ठीक है। तो जो इनका डिस्पर्सल होगा वो कैसे होगा? जब तक पेरिकार्प डिस्ट्रॉय ना हो जाए, ठीक है। जैसे कि आम का हमने खा लिया, ठीक है, गुठली को कहीं फेंक दो, और गुठली भी बेटा उसके अंदर का जो बीज होता है, गुठली के अंदर में बीज छुपा होता है, गुठली जो है वो एंडोकार्प है आम की, तो वो भी डिस्ट्रॉय करनी पड़ेगी, तो तो अंदर का जो बीज है ना वो नया पौधा बनेगा। तो dispersal of fruit occur only after pericarp is destroyed. Pericarp मतलब एपी, मीजो एंड एंडोकार्प। आगे बढ़े बेटा, देखो सिंपल फ्रूट भी दो तरीके के होते हैं, एक होता है फ्लैशी और एक होता है सक्यूलेंट, बताया मैंने। फिर हमने बोला कि हम fleshy fruits पढ़ेंगे आज, ठीक है। अब हम fleshy fruits के टाइप देखेंगे बेटा। कितने टाइप होते हैं? बहुत सारे, सात। हाँ, drupe क्या हो गया? drupe. दूसरा berry, तीसरा पेपो, चौथा पोम, पांचवा हेस्परिडियम, छठा बलोस्टा, सातवां एम्फीसार्का। ये क्या बोल दिया मैम ने इतना कठिन कठिन? कुछ कठिन नहीं है बेटा, चलो आगे देखते हैं। हम लोग सबसे पहले तो बच्चा drupe पढ़ लेते हैं। drupe यानी पत्थर जैसा जिसका एंडोकार्प हो, और इसलिए ऐसे fruits को बोलते हैं बेटा स्टोनी फ्रूट, जिसका पत्थर जैसा एंडोकार्प हो। मार दो सर फूट जाए।
देखो ये फ्रूट किससे डेवलप होंगे, हमको पता है कि drupe एक simplefruit है तो एक ही ओवरी से बना होगा। अब वो ओवरी चाहे एक कार्पेल की रही हो, चाहे बहुत सारे कार्पेल फ्यूज होके एक ओवरी बनाए हो, यानी कि या तो मोनो या तो मल्टी कार्पेलरी सिंकार्पस ओवरी। और जो drupe फ्रूट होते हैं वो सुपीरियर ओवरी से बनते हैं। अब ये सुपीरियर ओवरी क्या है बेटा, देखो जैसे मान लो एक ये फूल का डंडा है, ठीक है, इस पे वो लगे रहते हैं ना रंग बिरंगी पत्तियां, इस पेटल और ये सेपल है ना, और क्या लगा रहता है, मेल पार्ट एंथर और फीमेल पार्ट लगा रहता है गाइनोशियम, स्टिग्मा, स्टाइल, ओवरी। तो अब जिस फूल में बेटा, जिस फूल में ये सबसे ऊपर ओवरी लगी है और बाकी सब इसके नीचे लगे हैं, देखो एंथर इसके नीचे लगा है, ये इसके नीचे लगा है, ये इसके नीचे लगा है, यानी अगर फ्लावर का जो डंडा है बेटा स्टॉक, उसके सबसे ऊपर में ओवरी लगी है और बाकी सब नीचे नीचे है ना, स्टेमन नीचे लगा हो, कार्पेल, सेपल, पेटल सब नीचे लगे हैं, कार्पेल ऊपर लगा है, तो ऐसी ओवरी को बच्चा बोलते हैं सुपीरियर ओवरी, ठीक है। और कैसे याद रखोगे कि ये जो drupe यानी स्टोनी फ्रूट होता है उसमें ओवरी सुपीरियर होती है, ऐसे याद रखना कि हमारे पास ऐसे पत्थर जैसे मारने की कोई चीज होगी तो हम तो सुपीरियर ही होंगे ना, है ना, ठीक है, क्योंकि हम सुपीरियर नहीं होंगे, हम तो फोड़ देंगे किसी को लेके, ठीक है। तो देखो एंडोकार्प इज बेटा हार्ड एंड स्टोनी, ठीक है। एग्जाम्पल्स क्या क्या हो गए इसके, आम, नारियल, ये दोनों बच्चा सौ टका इंपॉर्टेंट वाले हैं, ठीक है। mango, coconut एकदम सौ टका इंपॉर्टेंट, याद रखना है, भूलना नहीं है, एनसीईआरटी में दिए हैं ये दोनों एग्जाम्पल। और बाकी भी आपका ज्ञान बढ़ा दें, बादाम, अखरोट, पीच, प्लम, बेर, आंवला, चेरी, केक में रहता है चेरी, चेरी का जैम खाते हैं, खाया है, बहुत टेस्टी लगता है। हाँ देखो बच्चा, यहाँ पर तो, यहाँ पर तो फोटो ही बनी है आम की और नारियल की, और इस पहले पेज पे दो फोटो क्यों बनाई, क्योंकि ये तो एकदम कितना इंपॉर्टेंट है बेटा, सौ टक्का, कितना इंपॉर्टेंट, सौ टक्का, ऐसे दस दस स्टार बना दो, ठीक है। और ये जो आम है बच्चा, इसका एडिबल पार्ट क्या है, इसका एडिबल पार्ट है फ्लैशी मीजोकार्प, ठीक है, मीजोकार्प। mango में क्या हो गया बच्चा, एडिबल पार्ट मीजोकार्प, ठीक है। mango में क्या है बेटा, मीजोकार्प। और ये coconut, इसमें बेटा हम लोग एंडोस्पर्म खाते हैं, ठीक है, ये जो ये वाइट वाइट दिख रहा है ना, और इसका जो नारियल का पानी होता है टेस्टी वाला, ये बच्चा एंडोस्पर्म होता है। क्या होता है? एंडोस्पर्म। तो भूलना मत। हालांकि जो हम लोग नारियल का गोला लाते हैं ना सूखा हुआ, उसमें सीड कोट भी होता है, एंडोस्पर्म भी होता है। तो ऐसे भी बोल सकते हैं बेटा कि हम नारियल का सीड खाते हैं, सिंपल सा, और सीड में तो एंडोस्पर्म होता है नारियल के, ठीक है। तो हम नारियल का सीड खा रहे हैं, क्या खा रहे हैं? सीड। और ये आम का क्या खा रहे हैं बेटा? मीजोकार्प, ठीक है। क्या खा रहे हैं? मीजोकार्प। इसको भूलना नहीं है, सौ टका इंपॉर्टेंट है बच्चा, सौ टका। हम्म, अभी देखो आगे क्या देखा जाए, इसको देखते हैं। बादाम अखरोट देखा है? बादाम का ये, ये वाला फल कच्चा वाला, और ये इधर वाला अखरोट है, नहीं देखा? मैंने भी नहीं देखा। <laughs> ये देखो इधर, ये क्या है बच्चा? ये है बादाम का फल, और ये बीच में बादाम का बीज। और जब ये बड़ा हो जाता है तो हम लोग ऐसा खरीद के लाते हैं ना बेटा, वो बाहर कवच रहता है, उसको फोड़ो तो अंदर से बादाम निकलता है। और वो जो बाहर जो कवच रहता है बच्चा, वो क्या होता है? वो होता है स्टोनी एंडोकार्प। क्या होता है बच्चा वो? स्टोनी एंडोकार्प, ठीक है। बादाम में जो ये कवच दिख रहा है बच्चा, ये बाहर वाला, ये स्टोनी एंडोकार्प है, और अंदर में सीड है जिसको हम खाते हैं बादाम का। तो बादाम में हम लोग क्या खा जाते हैं? सीड। और ये सब बाहर जब कच्चा रहता है तो लोग इसको भी खा जाते हैं। हम्म, अभी देखो ये क्या है? अखरोट। अखरोट दिख रहा है, ये देखो अखरोट सुंदर लग रहा है। ये जो हम लेके आते हैं बेटा अखरोट, वो जो बाहर पत्थर जैसा रहता है वो रहता है एंडोकार्प, जो कि स्टोनी रहता है, और बीच में क्या रहेगा बच्चा? अंदर में सीड। अखरोट बादाम हो गया। और देखो कितना आसान है ये आंवला, ये बीच में क्या है बच्चा? एंडोकार्प है स्टोनी वाला, उसके बीच में अंदर में सीड रहेगा। ये बेर, उसमें भी जो गुठली होती है बेर की, वो एंडोकार्प होती है, अंदर में सीड रहेगा। वैसा ही हो गया प्लम में, वैसा ही हो गया चेरी में, वैसा ही हो गया पीच में, सब में देखो गुठली यानी वो एंडोकार्प है और उसके अंदर में सीड है, ठीक है। आगे बढ़ो बच्चा, पढ़ाई करो, मेहनत करो और neet में सेलेक्ट हो जाओ, डॉक्टर बन लो, ताकि देश की सेवा कर लें। मरीज कम है ना बच्चा देश में अपने, कि नहीं? डॉक्टर कम है, मरीज ज्यादा है। डॉक्टर कम, मरीज ज्यादा। एक फ्रूट तो हमने देख लिया, simplefleshyfruits, कौन सा देखा था बेटा? drupe. अब हम देखेंगे berry, है ना, इमली का बूटा, बेरी के बेर। अभी बेरी के बेर देखेंगे? नहीं, जो बेर था वो drupe था, कोई बेरी के बेर नहीं थे, वो drupe था बेरी के बेर। अभी हमको berry देखना है, बेर तो drupe था, अब देख लेते हैं berry, ठीक है। और इमली तो बाद में आएगी, है ना।
berry कैसे फ्रूट होते हैं बच्चा? पल्पी पल्पी गूदे वाले, अंदर सीड्स होते हैं छोटे छोटे। हाँ, तो इसमें क्या है बच्चा, कई सारी चीजें रहेंगी कि हाँ कैसी ओवरी से बन रहा है, क्या बन रहा है, बहुत कुछ रहता है। अपने को क्या देखना है, ये जो fruits होते हैं, ठीक है, ये कौन कौन से एग्जाम्पल देख लेते हैं। जैसे कि ये हो गया टमाटर, ठीक है, ग्रेप्स, अंगूर, टमाटर, बैगन, ठीक है, अमरूद, पपीता, केला, सब, ठीक है, tomato, grapes, brinjal, guava, papaya, banana, ये सारे क्या है बच्चा, berry हैं। इनमें एडिबल पोर्शन क्या है बच्चा, पेरिकार्प एंड प्लेसेंटा, ठीक है, पेरिकार्प यानी फ्रूट वॉल और प्लेसेंटा जिस पे सीड लगे रहते हैं वो वाला प्लेसेंटा। लेकिन बेटा जो केला होता है Banana, उसमें हम लोग क्या छिलका खाते हैं? नहीं खाते, वो होता है पेरिकार्प का एपिकार्प। पेरिकार्प में तीन चीजें होती है ना बेटा, एपिकार्प, मीजोकार्प, एंडोकार्प, ठीक है। तो जो टमाटर वगैरह रहता है उसमें तो हम ये पूरा पेरिकार्प खा गए, लेकिन जो केला रहता है उसमें हम एपिकार्प को नहीं खाते, मीजो और एंडो को खाते हैं, ठीक है, endocarp and less develop mesocarp. और बाकी टमाटर में कोई पूछे बच्चा कि एडिबल पार्ट क्या है तो क्या बताओगे? बोलोगे कि मैम टमाटर में क्या होता है, पेरिकार्प और प्लेसेंटा होता है एडिबल पार्ट, ठीक है। और देखो बेटा कुछ ऐसी बेरीज होती हैं जिसमें सिर्फ और सिर्फ एक बीज होता है, जिसमें सिर्फ और सिर्फ क्या होता है बच्चा, एक बीज, जैसे कि खजूर और सुपारी, ठीक है, बीटल नट। यहाँ देखो date palm and areca nut और बीटल नट, ये क्या है, वन सीड वाले berry हैं। इसका फोटो देखो बच्चा berry का, ठीक है, इसको भूलना नहीं है। ये हो गया टमाटर, अंगूर, बैगन, अमरूद, ठीक है, ये सब क्या है। और आगे देखते हैं बेटा, और भी है Banana, ठीक है, क्या है बच्चा यहाँ क्या दिख रहा है, Banana दिख रहा है, और ये कच्चा बगल में बीज वाला वो है केला है, ये जंगली है बच्चा, ये बीज वाले Banana है। और ये नीचे क्या दिख रहा है, ये पपीता, और उधर साइड में सुपारी है, वो वो क्या है बच्चा, ये ये है सुपारी जिसको हम लोग जानते हैं, और ये बाहर इसका फल है, ये नारियल खानदान का है, पाम ट्री का है, ये एक पाम ट्री है, और ये भी एक पाम है। कौन सा पाम, डेट पाम, खजूर, ठीक है, ये हो गया डेट पाम। और ये क्या हो गया बच्चा, अरिका नट या बीटल नट।
और ये बनाना एंड ये papaya, papaya is a berry, ठीक है, papaya is a berry, bear is not berry. अच्छा बच्चा, आ, यहाँ देखो पेपो क्या होता है, पेपो क्या होता है? पेपो वो जो पापी होता है? नहीं, बच्चे होते हैं ना, बोलते हैं मम्मा मम्मा मैंने कोई पाप किया था क्या जो आप मेरे को पेपो खिलाते हो? बच्चे बोलते हैं, क्योंकि छोटे बच्चों को क्या होता है, पसंद नहीं होता है पेपो। बोलते हैं, बेबी बोलता है घर में, मम्मा कि मैंने पाप किया है जो आप मेरे को क्या खिलाते हो, ये पंपकिन खिलाते हो, लौकी खिलाते हो, खीरा खिलाते हो, करेला खिलाते हो। हाँ बच्चा, ये सारे नाम मैंने क्यों लिए, ये कोड क्यों बताया पेपो वाला, क्योंकि ये कुकुरबिटेसी फैमिली में, और ये हो गया बच्चा सौ टका इंपॉर्टेंट। कितना? सौ टक्का इंपॉर्टेंट, सौ टक्का इंपॉर्टेंट। कौन सी फैमिली है ये? कुकुरबिटेसी, याद रखना है बच्चा, कुकुरबिटेसी फैमिली, ठीक है। किस ओवरी से बना है? तीन कार्पेल वाली, यानी ट्राई कार्पेलरी, सिंकार्पस इंफीरियर ओवरी। ये वो फल है एक्चुअली बेटा, जो कुकुरबिटेसी का फ्रूट होता है उसमें जो कार्पेल होता है वो तीन कार्पेल होते हैं, लेकिन वो फ्यूज रहते हैं, ठीक है, और फ्यूज को बोलते हैं सिन कार्पस, ठीक। और इंफीरियर ओवरी रहती है कुकुरबिटेसी में। इंफीरियर यानी बाकी सब सेपल पेटल और स्टेमन वगैरह ऊपर जुड़े रहेंगे, ये बेचारा नीचे बैठा रहेगा ओवरी वाला महिला पार्ट, ठीक है। एडिबल पार्ट क्या होगा बच्चा पेपो में? मीजोकार्प है ना, जैसे ये है लौकी है, कद्दू है, इसका छिलका छील दोगे और मीजोकार्प को खा जाओगे, ठीक है। और एंडोकार्प मीजोकार्प ऐसे हैं इधर अंदर में, और बच्चा प्लेसेंटा जिसपे सीड लगे रहते हैं, तो मीजोकार्प एंडोकार्प प्लेसेंटा इसको खा लो, ठीक, ये है पेपो। फिर बच्चा झूठ बोलने वाले फ्रूट आ गए। कौन झूठ बोलता है बेटा? ये जो पोम लोग, बहुत सारे फॉल्स fruits होते हैं बेटा, पोम भी फॉल्स fruits होते हैं, पोम भी फॉल्स फ्रूट है। आ, क्या मतलब है इसका? एक्चुअली बेटा इनमें जो फल होता है उसको बनाने में केवल ओवरी का ही हिस्सा नहीं है, थैलेमस लोग यानी कि जिसपे वो फ्लावर का डंडा जिसका जो एंड रहता है, ये फ्लावर का डंडा है, इसका ये एंड है, इस पे सब सेपल पेटल कार्पल वार्पल लगे रहते हैं। तो ये वाला जो है ना बच्चा थैलेमस, इससे भी बनता है फ्रूट। जैसे देखो यहाँ सेपल है, ठीक है, और पेटल लोग हैं, और क्या है बच्चा ओवरी लगी है, और एंथर लोग हैं, ठीक है, तो सब गिर जाएगा, बचेगी ओवरी, ठीक है, क्या बचेगी?
ओवरी बचेगी कहाँ पर बेटा? थैलेमस के ऊपर। ये पिंक वाली ओवरी है और नीचे ग्रे वाला हो गया थैलेमस। और फ्रूट बनना होगा तो ये ऐसे जाएगा और ऐसे बन जाएगा, ये बन गया सेब। तो बीच में पिंक वाला क्या हो गया? ट्रू फ्रूट हो गया। क्यों? वो ओवरी से बना था और साइड में थैलेमस भी ग्रो किया था तो फ्रूट बना था। तो ये ऐसे ही होता है सेब और नाशपाती में, एप्पल पियर में। ये बीच वाला ट्रू फ्रूट हो गया, यहाँ वाला, और साइड वाला बच्चा थैलेमस फॉल्स फ्रूट, ठीक है। तो true ovary remains inside, true ovary अंदर में और थैलेमस बाहर में, ठीक है। फॉल्स fruits को और क्या बोलते हैं बेटा? इनको एसेसरी फ्रूट या pseudo carp, carp means fruit, pseudo मतलब फॉल्स, इनको स्यूडोकार्प या एसेसरी fruits भी बोलते हैं। एसेसरी क्यों बेटा? क्योंकि ओवरी है वो ट्रू बनाई और ये लोग उसके साथ में हैं, है ना। जैसे हम लोग गाड़ी खरीदते हैं तो एसेसरीज लगवाते हैं ना गाड़ी में, ठीक है, तो ये भी वैसे ही है। मेन गाड़ी तो ये हो गया बीच का ट्रू फ्रूट जिसने ओवरी बनाया, और एसेसरीज साइड में, तो ये हो गए झूठे वाले फल। आगे देखते हैं बेटा, हेस्परिडियम, ये क्या है बच्चा? हेस्परिडियम क्या है बेटा? ये कैस, ये होता है रूटेसी फैमिली में, ठीक है। ये क्या है, अलग अलग ओवरी के प्रकार होते हैं, जैसे इसमें देखो ये क्या है और अलग अलग फ्रूट किस तरीके से बन रही है, वही सब है कि हेस्परिडियम, पहले तो नाम याद रखो, हंस रही है परी, ऐसे याद रखो, हंस रही है परी, लेकिन हमने कुछ ऐसा किया कि वो रूठ गई, तो ये किस फैमिली में हुआ? रूटेसी फैमिली में। हेस्परिडियम रूटेसी फैमिली में होता है बच्चा। एग्जाम्पल ऑरेंज, लेमन, इनके एडिबल पार्ट क्या होते हैं? ये जो बीच में जूसी पल्पी हेयर्स रहते हैं ना बेटा, ग्लैंडुलर हेयर्स, ये इतना इंपॉर्टेंट याद रखना है। अब मैं बताऊंगी कि हेस्परिडियम के बारे में और क्या क्या है। रूटेसी फैमिली में हंस रही थी परी, रूठ जाएगी, ठीक है। किसमें बच्चा? नींबू संतरा, ये एग्जाम्पल हो गए। एडिबल पार्ट ग्लैंडुलर हेयर्स, ठीक है। और अब देखो इसमें और बताते हैं क्या है ईपी, क्या है मीजो, सब बताएंगे। इसका ईपी कार्प होता है ये जो बाहर दिख रहा है संतरे का छिलका, ऐसे चिकना चिकना ऐसा लगता है ना तेल लगा हो, एक्चुअली बेटा वो थिक लेदरी है, उसके पास ऑयल ग्लैंड्स है, इसलिए वो ऑयली फीलिंग देता है। मीजोकार्प, ये जो अंदर में ये व्हाइट वाला होता है बेटा, ये होता है मीजोकार्प। और एंडोकार्प, जैसे हम संतरा लाते हैं तो वो ऐसे पार्ट में होता है ना, उसके बाहर एक कवर रहता है, एक एक पार्ट को निकालोगे तो ठीक है, जो एक एक पार्ट को निकालते हैं ना, उसकी जो पतली सी झिल्ली जैसी कवर रहती है वो होती है बेटा एंडोकार्प। ये हो गई मेम्ब्रेनस और project inward form many chamber. हमको पता है बेटा कि हम संतरा लाते हैं, बाहर का छिलका छील दो तो अंदर वो जो गोला रहता है उस पर कई पार्ट रहते हैं और हर पार्ट पे एक कवर रहता है, वो कवर कवर होता है एंडोकार्प जो कि मेम्ब्रेन जैसा है, है ना, और अंदर की तरफ है।
बहुत सारे चैम्बर हैं, ठीक है। और glandular hair on inner side of endocarp, वो जो एंडोकार्प है, एक एक पार्ट है जो संतरा छिलोगे तो एक ठन निकालोगे, उसके अंदर में वो ग्लैंडुलर हेयर रहते हैं, वो हो गए एंडोकार्प के प्रोजेक्शन अंदर तरफ, उसी को हम खाते हैं। आगे बढ़े बच्चा, बलोस्टा, ये क्या है बेटा? ये वो है जो बहुत महंगा मिलता है, हैं? ये वो है जो अनार है, बाला, बाला वो कैसे याद करोगे? जो बालक लोग होते हैं ना, बालक लोग, उनको अनार बहुत पसंद होता है छोटे बच्चों को, है ना। तो या फिर बाला, बाला, हाँ बाला मूवी में अनार खा, अनार खाते हैं, ऐसे याद रखो, बाला अनार खाता था। और ये कैसे होगा बच्चा? हम जानते हैं कि अनार में बहुत सारे चैम्बर होते हैं और उसमें बहुत सारे बीज होते हैं, ठीक है। मल्टी चैम्बर है, मल्टी सीड है और डेवलप फ्रॉम इंफीरियर ओवरी। अब ये याद नहीं करना पड़ेगा बेटा, कैसे? क्योंकि देखो ये अनार दिख रहा है, इसके ऊपर में एक क्राउन रहता है, है ना। कैसे रहता है क्राउन? ये रहा क्राउन दिख रहा होगा, ये कैलिक्स है, यानी sepals, persistent sepals, very important, calyx is persistent, ठीक है, एंड अरेंज एज क्राउन, ताज के जैसे। और मैंने बताया था ऐसा कोई भी फ्रूट जिसमें कैलिक्स वगैरह ऊपर रहेंगे और ओवरी नीचे रहेगी तो इंफीरियर ओवरी हुई, तो हम कैलिक्स को ही देख के समझ जाएंगे यार अनार के तो ऊपर में कैलिक्स, मतलब कि ओवरी इंफीरियर ही होगी, है ना। Develop from inferior ovary, calyx persistent and arranged as crown. बच्चा इसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या होगा इस पेज में, जो एकदम सौ टक्का इंपॉर्टेंट है, अब तो हम लोग बोलते हैं ना सौ टक्का इंपॉर्टेंट, क्या है बच्चा ये सौ टक्का इंपॉर्टेंट? इसका टेस्टा। टेस्टा क्या होता है? सीड कोट, वो भी आउटर वाला। सीड, बीज के बाहर जो कवच होते हैं वो दो होते हैं, टेस्टा और टेगमेन। अंदर वाला टेगमेन, बाहर वाला टेस्टा। और अनार में जो फ्लैशी और जूसी पोर्शन होता है ना बच्चा, वो ये टेस्टा ही होता है, वही है इसका एडिबल पार्ट, वही है इसका सक्यूलेंट यानी जूसी फ्लैशी पार्ट। टेस्टा सौ टक्का इंपॉर्टेंट। कितना टक्का बच्चा? सौ टक्का इंपॉर्टेंट, सौ टक्का, ठीक है। Testa succulent edible part of fruit, भूलना नहीं। और अनार का क्या नाम है बच्चा? साइंटिफिक नेम पोमेग्रेनेट तो अंग्रेजी नाम हो गया, अनार हमने हिंदी में बोला, प्यूनिका ग्रेनेटम, ठीक है, प्यूनिका ग्रेनेटम, ग्रेनाइट नहीं है, ग्रेनेटम है, वो भी प्यूनिका ग्रेनेटम। और देखें बेटा लास्ट वाला देखें, एम्फीसार्का।
ये लास्ट fleshy fruits है। एडिबल पार्ट्स इसके क्या होंगे? हाँ इसमें बहुत सारा है बच्चा, ये इसमें क्या रहता है ना कि जो बाहर वाला एंडोकार्प है वो थोड़ा हार्ड रहता है, वुड सॉरी बाहर वाला इपीकार्प जो है वो थोड़ा हार्ड रहता है, वुडी टाइप का रहता है। और भी बहुत सारा रहता है किस ओवरी से बना क्या, हमको नहीं पढ़ना है बेटा, हमारे कोर्स में नहीं है। हमको ये याद रखना है किस कि कौन सा फ्रूट किस टाइप का है और एडिबल पार्ट क्या है, एग्जाम्पल याद करने हैं, ठीक है। एडिबल पार्ट एम्फीसार्का में क्या होगा? प्लेसेंटा, मीजोकार्प, एंडोकार्प। प्लेसेंटा जिसपे बीज लगे, ठीक है, उधर उसके बाहर एंडोकार्प और फिर सॉरी हाँ एंडोकार्प और उसके बाहर मीजोकार्प। एपिकार्प को तो हम खा ही नहीं रहे ना इसमें, हम हम क्या खा रहे हैं? एपिकार्प के अंदर क्या होता है बेटा? मीजो, उसके अंदर होता है एंडो और उसके बाद फिर अंदर में प्लेसेंटा लगी रहती है। हमको क्या खाना है? एपी को हटा दो, मीजो को खाओ, एंडो को खाओ, प्लेसेंटा को खाओ, ठीक है, ऐसे ही करना है बस। बेल हो गया जैसे वुड एप्पल, वुड एप्पल किसको बोलते हैं बेटा? बेल को बोलते हैं, क्योंकि उसका जो एपिकार्प होता है वो लकड़ी जैसा होता है, वुडी, हाँ। और ये एलिफेंट एप्पल क्या है बच्चा? ये वो वो फल है जो हाथी को बहुत पसंद है, हाथी और आदमी में लड़ाई हो जाए, ये ऐसा फल है, ठीक है। आ, शायद मैंने कलकत्ता का सुना था, किसी गांव वाँव में ऐसा हुआ था कि लोग बेचारे लोग लगाते थे तो हाथी लोग जंगल छोड़ छोड़ के खाने आ जाते थे, है ना, क्योंकि उसको बहुत पसंद था। तो एलिफेंट एप्पल, वुड एप्पल। अब ये वुड एप्पल यानी बेल का साइंटिफिक नाम क्या है बताओ? एजेल मार्मिलॉस। देखो ऐसे कैसे याद करोगे, आज लो मारपीट करी लो, है ना, किसके लिए? बेल के लिए। बच्चे आपस में घर में ऐसे बोलेंगे नहीं मैं खाऊंगी मैं खाऊंगा ऐसे, तो आज लो मारपीट तो कर ही लेते हैं बच्चा, किसके लिए? बेल के लिए। बच्चों बच्चों बच्चे बदमाश होते हैं बच्चे, है ना, बहुत बदमाश होते हैं बच्चे। Wood apple, elephant apple, photo देखे बेटा, ये देखो एम्फीसार्का का नाम, ये एलिफेंट एप्पल जो हाथी को पसंद है, ये रहा, ठीक है, ये बाहर ये अंदर करो। और ये क्या है बेटा? ये वुड एप्पल यानी बेल है, इसका हम ये एपिकार्प नहीं खाएंगे, बेल का हम एपिकार्प को निकाल देंगे। हम क्या खाएंगे बेटा? मीजोकार्प, एंडोकार्प, प्लेसेंटा। ये एजेल मार्मिलॉस। आज तो मारपीट करनी है, आज लो मारपीट कर लो। क्यों करनी है? बेल के लिए। फिर मम्मी आएगी, कैसे मारपीट कर रहे हो तुम लोग, अब तुम सबको मैं बताती हूँ, ठीक है बेटा। फिर इतना खत्म हुआ फ्रूट को, इसमें fleshy fruits आज हमने बता दिए। नेक्स्ट लेक्चर में मैं क्या बताऊंगी बच्चा? ड्राई फ्रूट्स, ठीक है। ऐसे करके सारे फ्रूट पढ़ेंगे हम लोग। simplefruits में दो थे ना, फ्लैशी ड्राई, ठीक है। फिर चलते हैं, बाय बाय। होप समझ में आया होगा, समझ में आ गया तो लाइक सब्सक्राइब शेयर कर देना, नहीं समझ में आया तो कोई बात नहीं है, ठीक है, बाय।